अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome back to my YouTube channel cooking dreams with shaikha. दोस्तों, आप सबको बकरा ईद की बहुत बहुत मुबारक है। दोस्तों, आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से हैं। चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं हमारे वीडियो के तरफ। दोस्तों, क्योंकि ये बकरा ईद स्पेशल वीडियोस है तो यहाँ पे मैं आपको एक बकरे का जो पार्ट होता है उसको कैसे क्लीन करना है वो सिखाने वाली हूँ। तो यहाँ पे मैंने लिया है पूरा एक kaligi का सेट, ये आप देख सकते हैं। ये रहे लंग्स, ये रही लीवर और ये रहा हार्ट। तो अब हम सबसे पहले इन सारे पार्ट्स को अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे मैं इस दिल को पहले अलग कर लूँगी दोस्तों। ये देखिए, इस तरह से हमें अलग कर लेना चाहिए। ये देखिए, इसको अलग करने के बाद ये इस तरह से लगेगा। तो अब हम इसको साइड में रख देंगे। तो अब हम चलते हैं हमारे kaligi के तरफ। अब हम kaligi को कट करेंगे। चलिए, ये भी कट हो चुका है। अब ये देखिए, इसको भी हम साइड में रख लेंगे। तो अब रहेगा हमारा phepsa यानी लंग्स। तो अब हम लंग्स को भी इसी तरह से कट कर लेंगे। और ये देखिए, अब इसको भी हम साइड में रख लेंगे। और अब इसके बाद इसमें बचा है सिर्फ हमारा nalda यानी गला। ओके, चलिए अब हम क्या करेंगे, अब हम लेंगे हमारी kaligi। अब हमारी kaligi को हम छोटे-छोटे पीसेस में कट कर लेंगे इस तरह से। ये देखिए, ठीक है दोस्तों। तो अब ये जितनी भी kaligi है, ये सारी kaligi को मैं छोटे-छोटे पीसेस करके काट लूँगी दोस्तों, ठीक है। तो अब मैंने ये सारी kaligi को काट लिया है दोस्तों। ये देखिए, ये लगभग 700 ग्राम्स जितनी हुई है दोस्तों। ये देखिए इसके पीसेस, ये तो मैंने मीडियम साइज़ में काटा हुआ है। चलिए अब इसके अंदर जाएगा पानी और उसके बाद मैं डालूँगी इसमें एक टेबल स्पून सिरका यानी विनेगर। ठीक है दोस्तों, विनेगर डालने से जो भी इसके अंदर खून रहेगा ना, वो सब कुछ बाहर आ जाएगा। तो अब मैं इसको एक हाफ एन आवर के लिए ढककर रख दूँगी दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब बारी है हमारे दिल की यानी बकरे के दिल की दोस्तों। ठीक है, ये देखिए दोस्तों, जो भी ब्लड क्लॉट रहेगा उसको हम हमारे हाथों के मदद से बाहर निकाल लेंगे। उसके बाद हम इसको काटेंगे। चलिए बिस्मिल्लाह बोलेंगे और इसको काटेंगे दोस्तों। ये देखिए, ये काटने के बाद इस तरह से लगेगा और इसके अंदर भी जो भी ब्लड क्लॉट्स रहेंगे उसे भी हम हाथों के मदद से बाहर निकाल लेंगे दोस्तों, ठीक है। अब उसके बाद मैं इस दिल को छोटे-छोटे पीसेस करके काट कर रख लूँगी। चलिए दोस्तों, अब इसको भी लेंगे एक बाउल में और उसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा पानी और थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी। इन सब चीज़ों को डालकर अच्छे से हिलाकर इसको भी एक पंद्रह से बीस मिनट के लिए ढककर रख दूँगी, ठीक है दोस्तों। चलिए दोस्तों, अब लेते हैं बकरे का phepsa यानी लंग्स। तो इसको भी हम छोटे-छोटे पीसेस करके काट लेंगे दोस्तों। देखिए इस तरह से मीडियम साइज़ पीसेस बना के काट लेंगे और उसके बाद इस, इसके अंदर हम डालेंगे पानी और थोड़ा सा नमक और थोड़ी सी हल्दी। इसको भी हिलाकर हम थोड़ी देर के लिए इसको ढककर रख देंगे, ठीक है दोस्तों। तो अब उठाएंगे nalda. तो इस नलडे को भी हम छोटे-छोटे पीसेस बनाएंगे और उसके बाद इसको भी पानी में डालेंगे और पानी में डालेंगे नमक और हल्दी डालकर थोड़ी देर के लिए रख देंगे दोस्तों। दोस्तों इसके अंदर तिल्ली नहीं है, वो जो पैंक्रियाज जैसा होता है वो नहीं है दोस्तों। तो उसका भी वीडियो अगर आप चाहिए तो मैं आपको बनाकर दिखाऊंगी। आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए, जिस जिसको भी वो वीडियो देखना है मैं उसको भी बना के दिखाऊंगी, ठीक है दोस्तों। तो चलिए इन सब का हो गया है। तो अब हम इन सबको एक तरफ रख देंगे और उसके बाद अब हम जाएंगे इनको धोने के लिए यानी वॉश करने के लिए, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा दिल, जिसको हमने नमक और हल्दी के पानी में आधे घंटे के लिए भिगो कर रखा हुआ था, ठीक है दोस्तों। ये देखिए कितना क्लीन हो चुका है उसी पानी के अंदर। तो अब हम इसको इसी तरह से दो तीन पानी में अच्छे से धोएंगे दोस्तों, ताकि इसका जो भी, अ, स्मेल होगा या तो फिर इसमें, अ, कुछ ब्लड के क्लॉट्स होंगे तो वो भी निकल जाएंगे, ठीक है दोस्तों। तो ये रहा nalda हमारा। तो इसको भी वैसे ही धोएंगे जैसे हमने दिल को धोया था। देखिए इसके अंदर हाथ डालेंगे और इसको अच्छे तरह से क्लीन करेंगे दोस्तों। इसके अंदर थोड़ा चिपका चिपका सा रहेगा, उसको हम क्लीन से धोएंगे तो चला जाएगा। तो इसको भी हमने नमक और हल्दी के पानी में भिगा, भिगो के रखा हुआ था दोस्तों। तो अब हम ये पानी को फेंक कर अच्छा पानी डालकर धोएंगे, ठीक है दोस्तों। ये देखिए हमने पानी से निकाल दिया है। अब इसको दूसरे पानी में फिर से धोएंगे और ये बिल्कुल क्लीन हो जाएगा, ठीक है दोस्तों। ये देखिए इस तरह से हमें इसको धोना चाहिए। चलिए अब मैं इसको एक स्ट्रेनर में निकाल दूंगी।
और अब चलेंगे हम अपने फेफड़े की तरफ। ये रहा हमारा phepsa यानी लंग्स। तो ये भी देखिए दोस्तों, नमक और हल्दी के पानी में थोड़ी देर रहने के बाद कितना सफ़ेद हो चुका है। पहले ये तो रेड दिखने लगा था, अभी ये तो सफ़ेद हो चुका है। तो इसको हम रनिंग वाटर की मदद से इस तरह से क्वींच क्वींच के यानी मसल मसल कर धोएंगे। ठीक है दोस्तों, चलिए इसको हम तीन चार पानी से धोकर एक स्ट्रेनर में निकाल देंगे इस तरह से। तो अब आखिर में बारी आई है हमारी kaligi की। ये देखिए kaligi आ चुकी है और आप इसका पानी देख सकते हैं। ये है विनेगर के मदद से इसका जो भी खून वगैरह था इसके अंदर ये पूरा निकल चुका है दोस्तों। ये देख सकते हैं ना आप। तो हम kaligi को भी पाँच छः पानी में धोएंगे दोस्तों, ताकि ये एकदम सफ़ेद हो जाए। आखिर में अगर आप चाहते हैं तो इसमें हल्दी और नमक डालकर भी अभी एक बार धो सकते हैं ताकि इसमें स्मेल ना रहे। चलिए दोस्तों, ये हमारी kaligi अच्छी तरह से साफ़ हो चुकी है, बिल्कुल वाइट हो चुकी है। ये देखिए, आप देख सकते हैं ना। तो चलिए दोस्तों, आप भी जल्दी से जाइए हमारे बकरा ईद स्पेशल में, आप भी जल्दी से kaligi को क्लीन कीजिए और बनाइए और मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए कि आपको ये क्लीनिंग प्रोसेस कैसा लगा। Thank you everyone for watching. Please like, share and subscribe to my channel. अल्लाह हाफिज़।